नमस्कार, स्वागत है। आप देख रहे हैं Doctor Saheb, मैं हूं विजय कृष्ण और आज हमारे साथ मौजूद हैं Dr Rajesh Sinha. Doctor Saheb IGIMS यानी Indira Gandhi Institute of Medical Science में Skin डिपार्टमेंट में एचओडी हैं, यानी चर्म रोग एवं रति रोग विभाग में एचओडी हैं। तो Doctor Saheb से आज Skin बीमारियों के बारे में, यानी जो चर्म चर्म रोग जो होता है, इन संबंध में जानकारी लेंगे। Doctor Saheb बहुत बहुत स्वागत है।
नमस्कार।
हाँ, Doctor Saheb, एक Psoriasis के बारे में, Psoriasis जो एक बीमारी है, एक कॉमन तो नहीं कहेंगे बट अभी लोगों में हो रहा है। इस, इसके कई सारे लक्षण हैं, कई सारे कारण, पेपर में भी कई सारे रोज Psoriasis के बारे में, टीवी में, मैगजीन्स में इस पर खबर छपती है। जो Psoriasis यहाँ इलाज करवाओगे तो पूरी तरह ठीक हो जाओगे। तो क्या Psoriasis बीमारी के क्या लक्षण होते हैं? हमारे दर्शक जो पटना समेत दूर दराज इलाके में भी बैठे हुए हैं वो आपको देख रहे हैं। Psoriasis का इलाज जो नीम हकीम आजकल ऐड दे दे के खूब खूब कमा रहे हैं Psoriasis को लेके, तो आप हमारे दर्शकों को बताएं Psoriasis बीमारी के लक्षण क्या हैं, ये होते क्यों हैं?
Psoriasis जो है एक चमड़े की बीमारी है जिसमें शरीर पे लाल चकत्ते बन जाते हैं। वो लाल चकत्ता मोटा हो जाता है और उस पे जो है स्केलिंग हो निकलता है, मतलब आ, ऐसे मेडिकल टर्म में सिल्वरी स्केल्स बोलते हैं, जैसे मछली के छिलका के तरह उस पर से स्केल्स निकलते हैं। तो इस तरह के चकत्ते अगर शरीर पे बन जाते हैं तो ये Psoriasis के प्रारंभिक लक्षण हैं। और Psoriasis जो है जनरली देखा गया है कि ये करीब करीब तीन से पाँच परसेंट लोगों को अफेक्ट करता है। तो अगर इस तरह के चकत्ते बन जाते हैं शरीर पे तो ये Psoriasis के प्रारंभिक लक्षण हैं। और Psoriasis जो है एक तरह का क्रोनिक डिजीज़ के श्रेणी में आता है, मतलब कि ये एक दीर्घकालीन चलने वाला बीमारी है, लेकिन फिर इसमें इंडिविजुअल वेरिएशन होता है। मतलब कि Psoriasis कुछ लोगों का है कि तीन से छः महीने में इलाज से ठीक हो जाता है, कुछ लोगों का ठीक होने के बाद अगर दवा बंद किया जाए तो दोबारा होने लगता है। तो उसी हिसाब से इसके ट्रीटमेंट को इंडिविजुअलाइज करना होता है। ये कोई इन्फेक्टिव बीमारी नहीं है, ये एक दूसरे से फैलने वाला बीमारी नहीं है। अगर किसी को Psoriasis है तो आप नज़दीकी चर्म रोग विशेषज्ञ या इंदिरा गांधी में आकर मिलें, इसका इलाज पूरी तरह से संभव है और पूरी तरह से यह कंट्रोल रहता है।
हाँ Doctor Saheb, इसकी शुरुआत अमूमन सर के डेंड्रफ से और जॉइंट्स, जितने जॉइंट्स है, जैसे हाथ का जॉइंट्स, पैर का जॉइंट, इन जगहों से शुरुआत होती है। इसके बाद धीरे धीरे फैलना शुरू होता है। तो क्या डेंड्रफ को भी उसी श्रेणी में लें या जो जॉइंट्स पे भी हो जाते हैं वो वो भी उसी श्रेणी में आता है? और कहाँ कहाँ ये होता है, पहले स्टार्ट कैसे होता है ये?
हाँ, ये आपने बहुत ही अच्छा सवाल किया कि Psoriasis जो है कभी-कभी स्काल्प को, मतलब हमारे सर को भी इन्वॉल्व करता है। तो ये जो Psoriasis के पेशेंट में क्या होता है कि सर पे ज़्यादा स्केलिंग हो, वो लगता है कि डैंड्रफ जैसा हो रहा है, लेकिन नहीं, वो Psoriasis का रूप है। और उसमें क्या होता है कि सर पूरा का पूरा इन्वॉल्व, जैसे अगर डैंड्रफ है किसी को तो सर का पूरा का पूरा भाग इन्वॉल्व होता है।
और जनरली Psoriasis में पैची इन्वॉल्वमेंट होता है, मतलब लाल लाल चकत्ते बनते हैं, तो ये अलग अलग चकत्ते होते हैं सर पे। अगर पूरा इन्वॉल्व एक दूसरे से मिलके हो गया तो वो भी हो सकता है, लेकिन ज़्यादातर केसेस में अलग अलग चकत्ते का रूप में होता है। तो इस तरह से ये सर में इन्वॉल्व कर सकता है। दूसरा ज्वाइंट इन्वॉल्वमेंट जो है Psoriasis में होता है, तो उसको हम लोग सोरियाटिक आर्थराइटिस कहते हैं। तो ये कुछ ही केसेस में ज्वाइंट इन्वॉल्वमेंट होता है Psoriasis के मरीजों में। अगर आपको पहले से Psoriasis का डायग्नोज्ड है या Psoriasis के शरीर पे लक्षण है, चकत्ते हैं और साथ में जोड़ों में दर्द हो रहा है, तो भी आप एक नज़दीकी चर्म रोग विशेषज्ञ से मिले। इसका भी इलाज पूरी तरह से संभव है और इलाज करने से पूरी तरह से कंट्रोल हो जाता है।
Doctor Saheb ये बताएं, लोग कहते हैं ये जेनेटिकली भी आता है, और स्केलिंग जो अपने सर में रूसी के बारे में बताया, रूसी, रूसी के साथ साथ और, और भी कई इलाके होते हैं जहाँ पे इसकी फैलने की संभावना बाद में रहती है, और क्या ये जेने-, जेनेटिकली भी आता है जो आपको हुआ, आपके बच्चे, आपके बच्चे को हुआ, और इम्यून सिस्टम पे इसका क्या असर पड़ता है, इसके बारे में बताएं।
Psoriasis में जेनेटिक कंपोनेंट होता है, लेकिन ये काफ़ी कम होता है। ऐसे तो देखिए तो सभी आम बीमारियां जो हैं, जैसे डायबिटीज़ हैं, बीपी हैं, सभी में थोड़ा सा जेनेटिक कंपोनेंट होता है, उसी हिसाब से इसमें भी होता है। तो इसलिए जेनेटिक कंपोनेंट को लेकर के बहुत ज़्यादा इसके बारे में चिंतित नहीं होना है। इसका इलाज पूरी तरह से संभव है।
Doctor Saheb हमारे दर्शकों को बताएं जो ये Psoriasis जो होता है, अब तो सब ल-, प्रकार लक्षण के बारे में बता दिया, कहाँ कैसे होता है, अब इसके इलाज के बारे में बताएं, जो आदमी भटके ना, कैसे अपना इलाज करवाए।
Psoriasis का इलाज एक नज़दीकी चर्म रोग विशेषज्ञ से कराएं। इसके लिए लगाने की दवा आती है और खाने की भी दवा आती है। तो इसमें जो जनरल गाइडलाइन बना हुआ है उसमें है कि अगर शरीर का 10% हिस्सा से कम में Psoriasis है तो हम लोग उसको लगाने वाली दवा से जनरली कंट्रोल करते हैं और लगाने वाली दवा देते हैं। लगाने वाली दवा में अलग अलग तरह की दवाएं आती हैं, मॉइस्चराइज़र का भी प्रयोग करना होता है जिससे कि शरीर शुष्क ना हो, ड्राई नहीं हो, तो Psoriasis ठीक होने में आसान होता है। अगर 10% से ज़्यादा है तो जनरली जो है डॉक्टर खाने लगाने वाली दवा के साथ साथ खाने वाली दवा भी प्रिस्क्राइब करते हैं। उसमें दो तीन तरह की दवाई आती हैं, आपका किस एज ग्रुप में है, Psoriasis का कौन सा वेराइटी है, ये सब देखते हुए खाने वाली दवा आपको डॉक्टर प्रिस्क्राइब करते हैं। और जब Psoriasis ठीक हो जाता है तो इसको धीरे धीरे कम करके इसको बंद कर देना होता है। और Psoriasis ज़्यादातर केसेस में एक बार दवा बंद कर देने से कंट्रोल रह जाता है और दोबारा नहीं होता है। अगर ये दोबारा होता है, क्योंकि इसमें देखा गया है जैसा कि पहले बताया कि ये एक दीर्घकालीन बीमारी में आता है, तो बहुत कुछ लोगों में ये दोबारा भी होने का चांसेस रहता है। तो दोबारा होता है तो फिर से आप स्वास्थ्य जो चर्म रोग विशेषज्ञ हैं उनसे मिल करके इसका इलाज कराएं और कंट्रोल रखें।
ऐसा नहीं करें कि एक डॉक्टर हैं उनसे आपने Psoriasis का इलाज कराया, ठीक हो गया, फिर दवा बंद कर दिए, तो अगर दोबारा हो रहा है तो फिर आपको दूसरे चर्म रोग विशेषज्ञ के पास जाने की ज़रूरत है। Psoriasis जो एक दीर्घकालीन बीमारी है और इसको कंट्रोल रखा जा सकता है, तो उसी हिसाब से आप नियमित रूप से चर्म रोग विशेषज्ञ के संपर्क में रहें और इसका इलाज करवाते रहें।
तो Doctor Saheb अभी बता रहे थे Psoriasis के संबंध में, Psoriasis बीमारी के बारे में, इनके लक्षण के बारे में इन्होंने बताया, इनके उपचार के बारे में बताया और इन्होंने बताया जो डरने की ज़रूरत नहीं है और ये तीन से पाँच परसेंट लोगों में होता है और नज़दीकी आप जो भी चर्म रोग विशेषज्ञ हैं उनसे मिले और अपना इलाज करवाएं। अगर एक बार ये लॉन्ग टर्म इफेक्ट चलता है, इन, इन लंबी दवा चलती है इनकी इसकी, लेकिन अगर हो भी जा रहा है, एक बार छूट भी जा रहा है, तो अगर दोबारा भी हो रहा है तो दोबारा संपर्क करें, दवा लें, आप बिल्कुल स्वस्थ रहेंगे। इस एपिसोड में फिलहाल इतना ही। अगले एपिसोड में आपसे फिर से मुलाकात होगी। यदि आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल Doctor Saheb को सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत कर लें। आप हमें फेसबुक पेज पर भी लाइक्स और कमेंट कर सकते हैं। धन्यवाद।